Hello everyone, welcome to Vidyashri Academy. I hope you are doing well. आज हम पढ़ने वाले हैं 23 दिसंबर का करंट अफेयर। हम अपने करंट अफेयर की शुरुआत आज के थॉट से करते हैं। जब तक अपने काम पर काम करें जब तक कि आप सफल ना हो जाएं, चाहे कुछ भी हो जाए, मंजिल में हमारी कितनी भी बाधाएं आ जाएं, हमें अपने लक्ष्य तक पहुंचना है। तो चलिए पढ़ना स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन है, यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल ने किस देश में हिंसा समाप्त करने के लिए पहली बार प्रस्ताव पारित किया है? तो ये देश है म्यांमार, याद रखिएगा, यहाँ पर आपने नाम सुना होगा आंग सान सू की। जो म्यांमार देश है, यहाँ पर यहाँ की जो प्रमुख थी आंग सान सू की, उनको क्या किया गया है, उनको जेल में बंद किया गया है, तो उनको भी जेल से बाहर निकालने की बात की जा रही है। तो ये म्यांमार ने किया है। अब यूनाइटेड नेशन की बात आती है तो जो यूएनएससी है, तो ये यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल है, इसमें कितने सदस्य होते हैं? पंद्रह सदस्य होते हैं। पंद्रह सदस्यों में से जो पाँच सदस्य होते हैं वो स्थायी होते हैं और दस अस्थायी सदस्य होते हैं। जो पांच सदस्य है तो पांच सदस्य में ब्रिटेन है, फ्रांस है, इसके अतिरिक्त भारत नहीं है, इंडिया भारत नहीं है, इसमें चाइना है और यूएसए है। इस तरीके से आपको याद रखना है, पांच सदस्य हैं। और जो अस्थायी सदस्य हैं तो अस्थायी सदस्यों की संख्या दस है, याद रखिएगा। जो म्यांमार की राजधानी है वो नापीदा है और गोल्डन पैगोडा भी म्यांमार को कहा जाता है। जो म्यांमार का पुराना नाम था वो क्या था? रंगून था। तो ये इतने फैक्ट आपको इससे रिलेटेड याद रखने हैं। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है कि भारत का पहला व विश्व का दूसरा इन्फेंट्री संग्रहालय का उद्घाटन कहाँ पर किया जा रहा है? तो ये क्या है? ये भारत का पहला है, याद रखिएगा, भारत का फर्स्ट है और वर्ल्ड का सेकंड है। तो ये बनने वाला है इन्फेंट्री म्यूजियम मध्य प्रदेश के इंदौर शहर में। इंदौर को क्या कहा जाता है? तो इंदौर को मध्य प्रदेश की व्यावसायिक राजधानी कहा जाता है। इन्फेंट्री का मतलब होता है पैदल सेना, तो इसकी थीम रखी गई है इन्फेंट्री द अल्टीमेट, याद रखिएगा। और इंदौर से रिलेटेड एक क्वेश्चन और आपसे पूछा जा पूछा जा सकता है कि पहला बायो सीएनजी पार्क कहाँ पर बना है? इंदौर में बना है, याद रखिएगा। ये बायो सीएनजी पार्क है। बायो सीएनजी का मतलब क्या है? सीएनजी होता है कंप्रेस्ड नेचुरल गैस। और अगर हाइड्रोजन वाला पूछा जाए तो वो कहाँ पर बना था? वो बना था खंडवा में। ये भी आपको याद रखना है। अगर क्वेश्चन ऐसा आता है कि मध्य प्रदेश का पहला जियोलॉजिकल पार्क कौन सा है या जियो पार्क कौन सा है, तो आंसर क्या होगा? आंसर होगा जबलपुर। ये भी आपको याद रखना है। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है कि किस देश के नाम से भारत का पहला ग्रीन स्टील ये स्टॉल नहीं स्टील होगा, इसको करेक्ट करिएगा, स्टील ब्रांड लॉन्च हुआ है। तो ये कल्याणी फॉरेस्ट्रा, कल्याणी फॉरेस्ट्रा ने लॉन्च किया है और ये ग्रीन स्टील प्लांट है। ग्रीन स्टील प्लांट का मतलब आप ऐसा मत लगा लीजिएगा कि ग्रीन स्टील है मतलब स्टील का रंग ग्रीन होगा, इसका कदापि ऐसा मतलब नहीं है। ये इस ग्रीन का मतलब क्या है, इको फ्रेंडली। इको फ्रेंडली कैसे कि जो स्टील बनाया जाएगा उसमें इस तरीके से उसका प्रोडक्शन किया जाएगा कि उसमें नवीनीकरण ऊर्जा का उपयोग हो, किसी भी तरीके से का कोई पोल्यूशन ना हो। तो याद रखिए जो इस्पात मंत्री हैं वो कौन है, ज्योति, ज्योति, ज्योतिरादित्य सिंधिया हैं, तो इनका नाम भी आपको याद रखना है। फिर टिस्को, टिस्को क्या है, Tata iron and steel corporation, 1907 में इसकी स्थापना की गई थी, जहाँ पर कहाँ पर की गई थी, साक्षी नामक स्थान पर की गई थी, जो कहाँ पर आता है, झारखंड में आता है। अब अभी झारखंड की बात आई है तो आप याद रखिएगा, आपने छोटा नागपुर का पठार सुना होगा। छोटा नागपुर का जो प्लेटू है ये मिनरल्स की दृष्टि से बहुत अधिक रिच है। तो छोटा नागपुर के पठार की जो सबसे हाईएस्ट पीक है वो कौन सी है, वो है पारसनाथ। तो अभी ये का मुद्दा काफ़ी चर्चा में रहा, अगर आपने कल की न्यूज़ देखी होगी तो ऐसा बताया जा रहा था कि जो झारखंड के मिनिस्टर हैं उन्होंने और केंद्र सरकार ने ऐसा प्रस्ताव रखा है कि जो पारसनाथ भगवान जो कि जैन धर्म के तेईसवें तीर्थंकर हैं, उनकी जो सिद्ध क्षेत्र भूमि है सम्मेद शिखर जी, जो कहाँ पर आती है, ये आती है झारखंड में। तो सम्मेद शिखर जी जैनों का एक बहुत ही पवित्र स्थल है, जो जैनों के बीस तीर्थंकर हैं वहाँ से मोक्ष गए हैं। तो अभी सरकार ने ऐसा बोला है कि इस स्थली को पर्यटन क्षेत्र घोषित किया जाएगा, जिसका पूरी जैन समाज ने पुरजोर विरोध किया है। अब देखना है कि 17 जनवरी को गवर्नमेंट का मतलब जजमेंट आने वाला है, उसमें क्या डिसाइड होता है। तो ये मुद्दा काफ़ी चर्चा में रहा, तो ये क्वेश्चन आपसे पूछा जा सकता है, इसको भी याद रखिएगा। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है कि 2021-22 में वैश्विक स्तर पर सर्वाधिक चीनी का उत्पादन और निर्यात करने वाला देश कौन सा बना है? तो वो बना है अपना प्यारा भारत देश, जहाँ पर चीनी का सबसे अधिक प्रोडक्शन भी हुआ है और एक्सपोर्ट भी हुआ है। तो आपको याद रखना है। अब बात चीनी की आई है तो आपसे कुछ क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं, जैसे आपसे पूछा जा सकता है कि जो ग्लूकोज है, ग्लूकोज का फॉर्मूला क्या है, C six S twelve O six, ये ग्लूकोज का फॉर्मूला है। और चीनी के प्रोडक्शन, और ये तो हमने पढ़ लिया है। फिर यूपी में सर्व सर्वाधिक क्या है, गन्ने का प्रोडक्शन होता है, ये भी आपको याद रखना है। और गन्ने के प्रोडक्शन को बढ़ाने के लिए ही अभी एक पंचामृत योजना शुरू हुई है, तो ये भी आपको याद रखना है। फिर कुछ क्वेश्चन आपसे पूछे जा सकते हैं, जैसे कि टेबल शुगर किसे कहा जाता है, तो सुक्रोज को टेबल शुगर कहा जाता है। जो लैक्टोज होती है तो लैक्टोज को मिल्क शुगर कहा जाता है। जो ब्रेन शुगर होती है तो ब्रेन शुगर कहा जाता है किसको, गैलेक्टोज को।
गैलेक्टोज को ब्रेन शुगर कहा जाता है, याद रखिएगा। जो ब्लड शुगर होती है, ब्लड शुगर, तो ब्लड शुगर ग्लूकोज ये बॉडी में होता है, याद रखिएगा। और इंसुलिन, इंसुलिन की कमी से कौन सा रोग हो जाता है? तो इंसुलिन की कमी से डायबिटीज़ या मधुमेह रोग हो जाता है, जिसके लिए फिर आर्टिफिशियली क्या है, इंजेक्शन देना पड़ता है। जो वर्ल्ड डायबि जो विश्व मधुमेह दिवस है ये कब मनाया जाता है? तो ये चौदह नवंबर को मनाया जाता है। आपसे पूछा जा सकता है कि इंसुलिन की खोज किसने की थी? तो विलियम बेंटिक नामक साइंटिस्ट थे, बेंटिक और बेस्ट, इन्होंने क्या की थी, इंसुलिन की खोज की थी। फ्रूट शुगर किसे कहा जाता है? तो फ्रूट शुगर फ्रक्टोज को कहा जाता है। ये तो आपने पढ़ा भी होगा, सारे फलों में कौन सी शुगर पाई जाती है? फ्रूट शुगर पाई जाती है। फिर आपने जब डीएनए और आरएनए पढ़ा होगा तो दो शुगर पढ़े होंगे, एक शुगर पढ़ा होगा ribose and second is deoxyribose. तो जो डीएनए होता है उसमें राइबोज शुगर होता है और जो सॉरी जो आरएनए होता है उसमें राइबोज शुगर होता है और जो डीएनए होता है उसमें डीऑक्सीराइबोज शुगर होता है। और शुगर के बेसिस पर ही हम डीएनए और आरएनए को डिफरेंशिएट कर पाते हैं। डीएनए की बात आई है तो आपने पढ़ा होगा डीएनए का फुल फॉर्म क्या है, डीऑक्सीराइबोज न्यूक्लिक एसिड। और इसका जो मॉडल है वो कौन सा है, डीएनए का मॉडल है डबल हेलिक्स मॉडल। याद रखिएगा इसको किसने बताया था, तो इसको बताया था वॉटसन एंड क्रिक ने, जिसके लिए इनको नोबेल पुरस्कार से भी सम्मानित किया गया था। इसमें बीच में न्यूक्लियोटाइड होते हैं, इसमें नाइट्रोजन बेस होते हैं, जिसमें क्या होता है एडिनिन को ग्वानिन से और साइटोसिन को थाइमिन से जोड़ा जाता है। तो ये याद रखिएगा, ए को टी से जोड़ा जाता है, एडिनिन को थाइमिन से और सी ट्रिपल बॉन्ड के द्वारा ग्वानिन से जुड़ा रहता है। ये अब हम साइंस की क्लास में डिटेल में पढ़ेंगे, नहीं तो आप कहेंगे कि आप तो साइंस ही पढ़ाने लगी करंट अफेयर की क्लास में। फिर ये पंचामृत योजना ये डिस्कस कर चुके हैं। फिर ASEAN Bharat grass root innovation forum 2022 में किसे इनोवेटर, किस इनोवेटर को फर्स्ट रैंक प्राप्त हुआ है? तो ये हैं शालिनी कुमारी। शालिनी कुमारी पटना से हैं और इनको क्या मिला है, इनोवेशन के लिए अवार्ड मिला है। अब आसियान की बात आई है तो association of South East Asian nation 1967 में आसियान की स्थापना हुई थी। इसमें कितने देश हैं? तो 68 देश हैं। जो सॉरी <coughs> जो आसियान का हेडक्वार्टर है वो इंडोनेशिया जकार्ता में स्थित है, याद रखिएगा। ये क्वेश्चन भी आपसे पूछा जा सकता है। और भारत और आसियान के संबंधों को कितने वर्ष हो चुके हैं? 30 वर्ष हो चुके हैं। अब ये नॉर्थ ईस्ट की बात यहाँ पर आई है, जो जो ईस्ट कंट्रीज़ की बात आई है, तो नॉर्थ ईस्ट जो इंडिया में राज्य है नॉर्थ ईस्ट के, इनके लिए पॉलिसी रखी गई थी लुक ईस्ट, आपने पढ़ा होगा। फिर जब मोदी गवर्नमेंट आई, बीजेपी की गवर्नमेंट आई, तो उन्होंने कहा कि अब हमें इस पॉलिसी को बदल के लुक ईस्ट को क्या करना पड़ेगा, एक्ट ईस्ट में कन्वर्ट करना पड़ेगा। तो लुक ईस्ट पॉलिसी का जो नाम है वो चेंज करके एक्ट ईस्ट पॉलिसी रखा गया। इसको याद रखिएगा। भारत आसियान शिखर सम्मेलन जब हुआ था तो इसमें किसने अध्यक्षता की थी, मतलब भारत की तरफ से किसने पार्टिसिपेट किया था, तो वर्तमान में जो भारत के उपराष्ट्रपति हैं जगदीप धनखड़ जी, उन्होंने पार्टिसिपेट किया था। इतनी जानकारी आपको होनी चाहिए किससे संबंधित, आसियान से संबंधित। फिर फीफा, फीफा तो बहुत मस्ट मोस्ट इम्पोर्टेंट है, इसको आपको बहुत अच्छे से पढ़ना है। फीफा जो है किस किस किससे संबंधित है, तो ये फुटबॉल से संबंधित है, ये तो आपको पता ही होगा। फिर इसका हेडक्वार्टर कहाँ पर है, तो ये ज्यूरिख में है और इसके जो प्रमुख हैं वो है इन्फेंटिनो। 2018 का जो फीफा वर्ल्ड कप था वो किसने जीता था, तो वो फ्रांस ने जीता था। लेकिन अभी दो हज़ार इक्कीस, दो हज़ार बाईस में जो वर्ल्ड कप हुआ है वो कहाँ पर हुआ है, वो दोहा कतर में हुआ है। और ये किसने जीता है, तो 36 ईयर के बाद अर्जेंटीना ने जीता है। और किसको हरा के जीता है, तो ये फ्रांस की हार हुई है और अर्जेंटीना की जीत हुई है, याद रखिएगा। और इसमें अर्जेंटीना के जो कप्तान थे लियोनेल मेसी, उनका नाम आपको नहीं भूलना है। और किस तरीके से ये मैच हुए, इसमें जो गोल्डन बॉल किसको मिला, गोल्डन बूट किसको मिला, गोल्डन ग्लव्स किसको मिला, ये तीनों खिताब आपको कमेंट बॉक्स में लिखकर बताने हैं। ये मैं इसके पहले वाली क्लासेस में पढ़ा चुकी हूँ, यदि आपने वो लेक्चर नहीं देखा है तो आप वो भी देख लीजिएगा, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है। और आपसे पूछा जा सकता है कि इसमें जो इसका जो शुभंकर था वो क्या था, तो जो शुभंकर था वो था लाइव। और इसमें जो फुटबॉल थी जिससे मैच खेला गया उसका क्या नाम था, ये भी पूछा जा सकता है, तो उसका नाम था अल रहेला, जिसे किस कंपनी ने बनाया था, तो जिसे एडिडास कंपनी ने बनाया था। इतने फैक्ट आपको याद रखना है। फिर 22 दिसंबर को, ये हमने कल डिस्कस किया था कि 22 दिसंबर को कौन सा दिवस मनाया जाता है, तो राष्ट्रीय गणित दिवस मनाया जाता है, जिसे हमने 2012 से मनाना शुरू किया है। फिर किसकी याद में मनाया जाता है, तो 22 दिसंबर को डॉक्टर श्रीनिवास रामानुजन जी का जन्मदिन हुआ था, जो एक महान गणितज्ञ थे और महान व्यक्तित्व थे। आपको शायद सुनकर आश्चर्य लगेगा, लेकिन श्री जो श्रीनिवास रामानुजन जी थे ये ट्वेल्थ क्लास में फेल हो गए थे। अब आप सोचेंगे कि इतने इंटेलिजेंट व्यक्ति कैसे फेल हो सकते हैं, क्योंकि ये मैथ्स के अलावा किसी और सब्जेक्ट पर ध्यान ही नहीं देते थे। इनको मैथ्स इतना ज़्यादा पसंद था, एकदम जुनून रहता था मैथ्स के प्रति, इसीलिए बाकी सब्जेक्ट में ये फेल हो गए थे। तो याद रखिएगा कि जब इंसान के अंदर कोई जुनून होता है तो बहुत ही कम उम्र में इनका निधन हो गया, लेकिन फिर भी आज उनको हम 22 दिसंबर को राष्ट्रीय गणित दिवस के रूप में याद करते हैं। इनकी जो बायोग्राफी है वो है the man who know infinity, the man who know infinity.
वो श्रीनिवास रामानुजन जी की बायोग्राफी है और इनका संबंध कहाँ से था? इनका जन्म तमिलनाडु में हुआ था और त्रिकोणमिति जो ट्रिग्नोमेट्री होती है उस पर इन्होंने काफ़ी रिसर्च वर्क किया था। फिर कुछ इंपॉर्टेंट डेज पढ़ लेते हैं, जैसे कि 15 सितंबर को कौन सा दिवस मनाया जाता है? तो राष्ट्रीय इंजीनियर दिवस मनाया जाता है। अब ये किसकी याद में मनाया जाता है? तो आपने विश्वेश्वरैया, एम विश्वेश्वरैया जी का नाम सुना होगा। 28 फरवरी को क्या मनाया जाता है? तो राष्ट्रीय विज्ञान दिवस, नेशनल साइंस डे मनाया जाता है। किसकी याद में मनाया जाता है? तो सी वी रमन जी ने जो रमन प्रभाव की खोज की थी वो 28 फरवरी को की थी। याद रखिएगा, ये क्वेश्चन कभी-कभी आपसे ऐसा भी पूछा जा सकता है कि 28 फरवरी को जो नेशनल साइंस डे मनाया जाता है उस दिन क्या सी वी रमन जी का जन्मदिन रहता है? तो कंफ्यूज मत होइएगा, जन्म नहीं होता है। जो रमन प्रभाव की खोज हुई थी वो 28 फरवरी को हुई थी, तो इसी दिन की याद में नेशनल साइंस डे मनाया जाता है। राष्ट्रीय खेल दिवस कब मनाया जाता है? तो 29 अगस्त, ये दिन भी आपको याद रखना है। मेजर ध्यानचंद जी का जन्मदिन होता है। 1 जुलाई को डॉक्टर डे मनाया जाता है। डॉक्टर्स डे किसकी याद में? तो ध्यान विधान चंद्र रॉय जी के याद में डॉक्टर डे मनाया जाता है। फिर गणित की बात आई है तो दो अवार्ड मिलते हैं। एक तो रामानुजन अवार्ड मिलता है जो नीना गुप्ता को मिला था 2022 के लिए, और एबेल पुरस्कार जिसे मैथ्स का नोबेल पुरस्कार भी कहा जाता है, ये डेनिस सुलेवान को मिला था। तो ये भी आपको याद रखना है। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है, परमाणु ऊर्जा नियामक बोर्ड का अध्यक्ष किसे बनाया गया है? तो दिनेश कुमार शुक्ला जो हैं उन्हें परमाणु नियामक, परमाणु ऊर्जा नियामक बोर्ड का अध्यक्ष बनाया गया है। फिर एटॉमिक एनर्जी के जो जनक हैं वो इंडिया में कौन माने जाते हैं? तो डॉक्टर होमी जहांगीर भाभा। याद रखिएगा, डॉक्टर होमी जहांगीर भाभा को परमाणु विज्ञान का जनक कहा जाता है। और अंतरिक्ष विज्ञान का जनक अगर आपसे पूछा जाएगा तो याद रखिएगा वो विक्रम साराभाई हैं। और विक्रम साराभाई का क्वेश्चन MppscMppscSscAll पहले पूछ चुका है, तो अब आपसे परमाणु ऊर्जा का पूछ सकता है। फिर कुछ परमाणु, परमाणु संयंत्र के केंद्र जैसे नरोरा कहाँ पर स्थित है? तो यूपी में स्थित है। कलपक्कम तमिलनाडु में स्थित है। कैगा कर्नाटका में स्थित है। और काकरापारा कहाँ पर स्थित है? काकरापारा गुजरात में स्थित है। ये नाम याद रखिएगा। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है जो नैक है, आपने सुना होगा, आप जब कॉलेज में पढ़ रहे होंगे तो आपने देखा होगा कि कभी-कभी साल में 2-3 सालों में ऐसी चर्चा होती है कि नैक टीम आने वाली है, नैक टीम आने वाली है, वो एवेल्युएट करेगी और कॉलेज को या यूनिवर्सिटी को ग्रेड देगी। तो जो नैक है इसका फुल फॉर्म होता है राष्ट्रीय मूल्यांकन एवं प्रत्यानयन परिषद। ये ए ग्रेड किस यूनिवर्सिटी को प्राप्त हुआ है? तो ये हुआ है गुरु नानक देव यूनिवर्सिटी, जो कहाँ पर है? अमृतसर पंजाब में स्थित है। याद रखिएगा गुरु नानक जी जो क्या, क्या थे? सिख धर्म के एक महान गुरु थे।
तो नैक के द्वारा ए ग्रेड किस यूनिवर्सिटी को प्राप्त हुआ है? तो ये गुरु नानक यूनिवर्सिटी को प्राप्त हुआ है। फिर यूजीसी, यूजीसी की बात आई है, ये यूजीसी ही प्रोवाइड कराता है। तो यूजीसी क्या है? यूनिवर्सिटी ग्रांट कमीशन। और यूजीसी ने कौन सा पोर्टल लॉन्च किया था अभी? ई समाधान पोर्टल। यूजीसी के हेड भी आपसे पूछा जा सकता है कि जगदीश कुमार जो हैं वो वर्तमान में यूजीसी के हेड हैं। और जो थॉमस थॉमस रैले आयोग था, इसका संबंध किससे है, ये आपको बताना है। देखिए ये वाला जो क्वेश्चन है गुरु नानक यूनिवर्सिटी को जो पंजाब में स्थित है, इसको ए ग्रेड प्राप्त हुआ है। ये अभी जो असिस्टेंट रजिस्ट्रार का क्वेश्चन पेपर होने वाला है उसमें इस क्वेश्चन के आने की काफ़ी संभावना है, तो इसको याद रखिएगा क्योंकि इसमें अलग से यूनिवर्सिटी यूजीसी को मेंशन किया गया है सिलेबस में। फिर वैज्ञानिक वर्ल्ड एटलस कहाँ पर बना है? तो ये केरल में बना है। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है कि नौसेना के द्वारा पश्चिम बंगाल में दूसरा पनडुब्बी संग्रहालय कहाँ पर बनाया जा रहा है? तो याद रखिएगा दूसरा पनडुब्बी संग्रहालय तो कहाँ बन रहा है? वेस्ट बंगाल में बन रहा है। लेकिन जो पहला संग्रहालय नेवी का बना था वो विशाखापट्टनम में बना था। ये दोनों क्वेश्चन याद रखिएगा। आपने प्रोजेक्ट 75 का नाम सुना होगा। प्रोजेक्ट 75 के तहत छः पनडुब्बियों को शामिल किया जाएगा, जिसमें INS Kalvari, INS Khanderi, INS Karanj, INS Vega, INS Vagsheer, ये छः जो हैं वो पनडुब्बियाँ हैं, उनको सम्मिलित किया जाएगा। फिर 2022 का तमिल भाषा का साहित्य अकादमी पुरस्कार, तो देखिए जो साहित्य अकादमी पुरस्कार है ये अलग-अलग भाषाओं में दिया जाता है। जैसे जो तमिल में मिला है वो एस राजनंदा को मिला है काला पानी के लिए, हिंदी में बद्री नारायण जी को मिला है तुंगड़ी के शब्द, ये उनकी रचना है, और इंग्लिश में अनुराधा रॉय को मिला है। तो आपको केवल नाम नाम बस याद कर लेने हैं। तो हिंदी का तो याद ही रखिएगा कि ये किसको मिला है, बद्री नारायण जी को मिला है। 2021 के लिए किसको मिला था ये नोबेल पुरस्कार, ये जो साहित्य अकादमी पुरस्कार है तो ये दया प्रकाश सिन्हा जी को मिला था। तो ये कुछ क्वेश्चंस थे आज के, बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है, इनको ध्यान से पढ़िएगा। आज का क्वेश्चन है टीबी हारेगा देश जीतेगा, इसकी पहल आपने सुनी होगी। टीबी ट्यूबरकुलोसिस माइक्रोबैक्टीरियम जो एक बहुत ही खतरनाक बीमारी है, बैक्टीरियल डिसीज़ है, इसके बारे में मैंने पहले भी आपको बताया है। तो टीबी हारेगा देश जीतेगा का टारगेट जो है वो भारत किस ईयर तक कंप्लीट कर लेगा, ये आपको कमेंट बॉक्स में बताना है। साथ ही आपको ये भी बताना है कि टीबी डे कब मनाया जाता है और 2022 के लिए जो टीबी डे की थीम थी वो क्या थी। इन तीनों क्वेश्चन के आंसर आपको कमेंट बॉक्स में लिखकर बताना है। ये काफ़ी महत्वपूर्ण क्लास है, आप इसे ध्यान से देखिए, डेली का करंट अफेयर रिवाइज कीजिए। Thank you so much. अगर आपको वीडियो अच्छा लगा है तो अधिक से अधिक शेयर करें। अगर आपने वीडियो सब्सक्राइब नहीं किया है चैनल तो please subscribe and share. Thank you so much. खुश रहिए, पढ़ते रहिए, आगे बढ़ते रहिए। जय हिंद, जय भारत।